आगलगी में लाखों का समान जल कर राख अंचल शेत्र के अमारी पंचात अंतरगत पतला गाउं से आगलगी की घटना दिल दहला देने वाला है आस्था का पर्व छट उक्ता सूरश को और देने पवन एतीन गई घाट पर इधर घर जल कर राख हो गया इसकी सुषना पीडिता को मिली तो होश उड़ गया जानकारी देते पीडिता पतला गाउं निवासी पवन कुमार महतु की पत्नी सुषिला देवी ने बताया कि मैं चार बजे सुबह घाट पर पूजा करने गई कुछ देर बाद ग्रामीडों के द्वारा सुषना मिली कि त हुमारे घर में गया सिलेंडर ब्लास्ट कर गया है और घर जलकर राक हो गया जब तक ग्रामीडों के द्वारा आज आग पर काबुपानी की कोशिश की गई तब तक सारा समान जलकर राक हो गया था उन्हें बताया कि साथ हजार नगत रुपए चार लाक रुपए का सोने जेवर कपड़े बरतन इलेक्ट्रोनिक्स का समान परलंग समेत अन्हे समान तकरीवन आठ लाक का जलकर राक हो गया कुछ भी नहीं बचा है इसकी सूचना आचल प्रशासन को दिया गया है पिडित परिवार को ग्रामीडों के द्वारा सही हो किया गया है पंचायत की समास सेवी राकेश वर्मा राम प्रकाश महतो अशोग बोदार महम्मद जहार चंदन कुमार दीपक कुमार अनिल महतो समेत अन्हे ग्रामीडों ने इस घटना पर दुख वेक्त करते हुए जिला पदा दिकारी से आवाज दिलाने की मांग की है आप जानते हैं लेकिन सारा सामान इनका एक भी सामान इनका नहीं बचा सारा सामान जलकर राक हो गिया है उसके अध्गेरामिनों के द्वारा भी सहिऊक है हमुआ अपने अस्तर से जहां टकहोग सिय किये हैं और ग्रामिन लोग कुछ कर रहे हैं अंचलते भी हम लोग इंफोर्मेशन दे दिये हैं उनके द्वारा भी कहा गिया है के आवेदन आप दिजिए और आवेदन के अनुसार हम लोग जो है जहां तक होगा सही योग करेंगे अपका नाम मेरा नाम गुलाब कलीम समाश सेवी सुबा सरे पांच बाजे गार पर गलिया यहां थुठवए नई जान अच्छे के ना गोर जर ले जान ले तूरे जाजाए ले तब तूरे गोर जर ले नाम सुसिला देवे घर पतला अतिक नाम पवन कुमार महतो